Hello all of you guys, welcome to my YouTube channel study material A to Z. Air force X and Y group 2020 वाले अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ा डाउट बनकर सामने आ रहा है। EXAM जो है वो कब तक कंडक्ट करवाया जाएगा और EXAM में क्या-क्या चेंजेस आपके देखे जा सकते हैं, आपको ये सब जो क्यों अब कंफर्म होने लगा है इसके बारे में मैं बता देता हूं। क्योंकि आपका कल यानी आप अपडेट आया था गाइज, ये एक बहुत बड़ा अपडेट था। कल की डेट में जो गाइज आपका अपडेट आया था ये एक बहुत बड़ा अपडेट था, क्योंकि जो कैंडिडेट्स पीएसएल का इंतज़ार कर रहे थे उनको एक बहुत ही राहत की सांस उनको मिली कि आपका फिक्स डेट हुआ। और उसी के रिगार्डिंग आपके कमेंट आने स्टार्ट हुए, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जो कि EXAM की प्रिपरेशन करके लगभग जो कि तैयार हो चुके हैं। तो इन सारे सवाल का जवाब इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। जो भी कैंडिडेट्स नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा गाइज। और गाइज आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं और आपने अगर टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, सबसे बेस्ट है आपको टेलीग्राम, सबसे बेस्ट है आपको हर तरह का मंथली आपको जो करंट अफेयर्स वहाँ पे मिल जाएगा, सब चीज़ें जो वहाँ पे आपको मिलने वाली है, तो आप जाकर ज्वाइन ज़रूर हो जाइए गाइज। अब आपका गाइज कमेंट आ रहा है कि ADMIT CARD का न्यू UPDATE बताइए और आपका फर्स्ट जून जो कि आपको ऑफिशियल मेंशन किया है इनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए नाउ दोस्तों, आपका पीएसएल का अपडेट सुनकर बहुत सारे कैंडिडेट्स थे जिनको विश्वास हुआ है कि EXAM कंडक्ट करवाया जा सकता है और EXAM में क्या न्यू परिवर्तन देखे जा सकते हैं इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं बता देता हूं कि आपका ऑफिशियल मेंशन किया हुआ है कि फर्स्ट, फर्स्ट जून को आपका EXAM के बारे में कोई अपडेट किया जाएगा आपको। तो यहाँ पे आपके मन में सवाल उठ रहा होगा क्या EXAM सेंटर चेंज होगा? बिल्कुल, यहाँ पे सबसे पहला कमेंट ही मैंने देखा था, मैंने वीडियो पीएसएल का डाला था, लेकिन आपका सबसे पहला ही कमेंट था क्या EXAM सेंटर चेंज होगा। तो देखिए गाइज सबसे पहले आप नोट कीजिए, क्योंकि आपका ADMIT CARD भी आ चुका था और आपने देखा था कि आपकी EXAM डेट जो कि आपकी आ गई थी लगभग, तो आपको कहीं ना कहीं ये सोचना होगा कि आपका EXAM सेंटर बिल्कुल चेंजेस होगा।
आपका EXAM CENTER CHANGE होगा, ये आपको नोट करना है। आपकी ADMIT CARD जो फिर से आएंगी, ADMIT CARD फिर से आएंगी, यानी आपकी अब न्यू ADMIT CARD आएंगी और नई डेट के साथ मेंशन की होगी। ये चीज़ आप एक नोट करके रख सकते हैं कि आपकी न्यू डेट के अंदर आपकी मेंशन की होगी, जो कि अब EXAM का आपका शेड्यूल रहने वाला है। अब यहाँ पे थोड़ा सा आप अगर नोट कर रहे हैं तो AIRFORCE जो बिल्कुल सतर्क है, आपके हर टाइम पे हर आपका UPDATE देने की कोशिश कर रहा है। अब चीज़ आ रही है EXAM CONDUCT की। देखिए EXAM CONDUCT आप नोट कर सकते हैं गाइज कि EXAM CONDUCT जो पहले यहाँ पे AIRFORCE तो बिल्कुल भी तैयार है, लेकिन आपका एक ही चीज़ इफेक्ट कर रहा है, वो है कोविड नाइन्टीन। कोविड नाइन्टीन के कारण ही आज EXAM रुका हुआ है। AIRFORCE आप भी जानते होंगे, लेकिन AIRFORCE यहाँ पे अब जो आपका फाइव ज़ीरो लॉकडाउन लगने वाला है गाइज, यानी आपके संभावित बताया जा रहा है कि नए और तरीके से लागू होगा, तो वहाँ पे आपकी कहीं ना कहीं EXAM, एक चीज़ आप अगर नोट की होगी तो पीएसएल भी कोविड नाइन्टीन के कारण ही रोका गया था, लेकिन अब जो आपका ऑफिशियल मेंशन किया है कि इकतीस मई को आपकी डिक्लेयर की जाएगी, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं सूचना जो AIRFORCE के पास गई है कि आप जो बिल्कुल आप अनाउंसमेंट कर सकते हैं। तो EXAM भी अब गाइज आपका दूर नहीं हो सकता गाइज, जून के लास्ट वीक तक आपके कंडक्ट करवाए जा सकते हैं, या गाइज आपके जून के सेकेंड वीक में कोई UPDATE आपको EXAM रिलेटिव मिल सकती है। अब बात आ रही है आपके जो कि फाइव ज़ीरो जो लॉकडाउन है, ये गाइज आपका दो वीक जो बढ़ने वाला है। ये यहाँ पे कुछ सूचनाएं जो कि नज़र आ रही है। तो यहाँ पे जो आपका लॉकडाउन रहेगा तो क्या चीज़ें जो आपको वहाँ चीज़ें जो आपको राहत दी जाएगी, ये चीज़ें आपको नोट करनी होगी आपके, क्योंकि सबसे आपको तो इम्पोर्टेंट है वो चीज़ है, वो है सोशल डिस्टेंसिंग, और दो नंबर चीज़ है गाइस आपका वहाँ पे कोई संसाधन होना चाहिए जिससे आप जो अपने EXAM CENTER पर पहुँच सकें। ऐसा नहीं है ऑनलाइन EXAM है, बिल्कुल है, लेकिन आपको इस चीज़ का नोट करके रखना होगा। तो यहाँ पे बिल्कुल फाइव ज़ीरो लगने वाला है, लेकिन अभी जो आपने नोट किया होगा तो एक जो आपका स्टेट है थ्री मंथ तक बढ़ाया है, तो यहाँ पे बिल्कुल कुछ जो स्टेट बिल्कुल राहत में होंगे, लेकिन आपका EXAM जो जून के अंदर थोड़ा पॉसिबल कम लग रहा है गाइज, लेकिन आपका अब जो UPDATE AIRFORCE की द्वारा जल्दी आपको UPDATE मिलने वाला है। तो ये चीज़ आप नोट कर सकते हैं, चीज़ आप नोट कर सकते हैं, और EXAM DATE बिल्कुल आपकी चेंज होने वाली है। ये सारी चीज़ें आप नोट करके रख सकते हैं। तो आपके लिए कहीं ना कहीं सतर्क होने की आवश्यकता है।
आपका EXAM कंडक्ट हो सकता है, तो आपको यही लेकर चलना है। अब एयरफोर्स भी बिल्कुल तैयार है, आपका जैसे ही प्रोसेस कंप्लीट होगी तो आपकी चीज़ें जो कंप्लीटली करवा ली जाएगी। तो ये चीज़ें आपके मन में जितनी भी डाउट थी, मैंने इसीलिए वीडियो आपको दिया है कि आपके EXAM से रिलेटेड कोई अपडेट जो होती है वो सभी मैं आपको देता रहता हूँ, आपके पल पल की अपडेट यानी आपको मैं देता रहता हूँ। तो आपने आई होप सभी चीज़ें जो कि नोट कर ली है। गाइस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। जो भी कैंडिडेट्स नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों अगर आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं, अगर टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों आपको अपडेट बिल्कुल पसंद आया होगा और आपका भी अपडेट आने वाला है जल्दी, तो आपको अपडेट कर दिया जाएगा कि आपके EXAM से रिलेटेड क्या न्यू अपडेट देखने को मिल सकता है। तो मैंने अपडेट सारी जो कि इतना ही बताना था आपको बता दिया। Okay bye.